3,89,000 रुपे की स्पेलिंग क्या होती है और 3,89,000 रुपे को चेक पर लिखने का सही तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 3,89,000 रुपे को इंगलिश में हम 3,79,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम अकाउंट पे चेक देना चाते हैं तो चेक के सबसे उपर कॉर्णर में हम अकाउंट पे ओनली लिखेंगे फिर जहाँ पर पे ABC नेम लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस परसन या कंपनी का नेम लिखेंगे जिसे आप चेक दे रहे हैं नेकचे आप लिखेंगे और इसकी स्पेलिंग होती है और उसके नेचे 3,89,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप हिंदी या इंगलिश किसी एक भाशा में है चेक भरें और राइट इंड साइड में जो बोक्स दिया हुआ है उसमें 3,89,000 रुपे को अंको में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 3,7,9 फिर 3 बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वहाँ उस नाम से उपर आपको अपने सिगनेचर करने होते है ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा परियास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपकी लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं